Hello Everyone, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे इस चैनल पे जिसका नाम है Ani-Creations. और इस चैनल पे आपको ढेर सारी टेक से रिलेटेड नॉलेजेबल videos मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स, बहुत दिनों बाद मैंने ये वीडियो बनाया है क्योंकि जो क्रिसमस है एंड न्यू ईयर है उसके बीच में बहुत ज़्यादा काम था जिसमें मैं बहुत ज़्यादा व्यस्त हो गई थी, तो वीडियो मैं नहीं डाल पाई। तो आज फाइनली मैंने ये फर्स्ट वीडियो बनाया है न्यू ईयर का, और इस फर्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे व्हाट्सएप के बहुत ही अच्छे अच्छे फीचर्स की। तो व्हाट्सएप में बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स आपको मिले हैं जो कि 2020 में रोल आउट किए गए थे। तो उनमें से कुछ फीचर्स आप इस्तेमाल करते हैं और कुछ फीचर्स आप इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि 2020 में आपको व्हाट्सएप में कौन-कौन से अच्छे और यूनिक फीचर्स मिले हैं। तो अगर आप उन्हें इस्तेमाल करते हैं तो मुझे कमेंट में बताइए, और अगर आप इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप चेकआउट कीजिए कि आपके व्हाट्सएप में वो सारे फीचर्स उपलब्ध है या फिर नहीं। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबों को happy new year. उम्मीद करती हूँ कि ये साल आपके लिए बहुत ही अच्छा हो और आपके जितने भी विशेष हैं वो जल्द से जल्द पूरी हो जाएं। तो चलिए बात करते हैं व्हाट्सएप की। तो व्हाट्सएप ने फ्रेंड्स बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे हमें दिया है। तो उसमें सबसे पहला जो फीचर है वो मुझे काफी ज्यादा पसंद लगा है, वो है Whatsapp payment का। तो Whatsapp payment है क्या पहले वो मैं आपको बता देती हूँ। तो Whatsapp payment जैसे हमारा गूगल पे होता है, फोन पे होता है और पेटीएम होता है, बिल्कुल उसी तरह से काम करता है। Whatsapp payment के माध्यम से आप अपने फ्रेंड्स को जो आपके व्हाट्सएप में है उनको पैसे भेज सकते हैं, यानी कि मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके लिए बस शर्त ये है कि आपका जो अदर कैंडिडेट है, मतलब आपका जो व्हाट्सएप यूजर है वो भी Whatsapp payment इस्तेमाल करता हो। तो ये जो Whatsapp payment इस्तेमाल करने का तरीका है बहुत ही आसान है। बस यहाँ पर जाकर के आपको अपना जो है एक अकाउंट लिंक करना होता है और फिर उसके बाद में आप यहाँ से Whatsapp payment के लिए तैयार हैं। तो है ना ये अमेजिंग फीचर। अगर आपने इसे इस्तेमाल नहीं किया है तो कमेंट में बताइए कि क्यों इस्तेमाल नहीं किया है, और आप चेक कीजिए कि आपके व्हाट्सएप में ये फीचर आपको मिला है या फिर नहीं मिला है। तो फ्रेंड्स आइए बात करते हैं इसके दूसरे फीचर की। तो दूसरा फीचर जो है वो बहुत ज्यादा अमेजिंग है, जो कि है वॉलपेपर का। तो वॉलपेपर फ्रेंड्स आपको पता ही है कि व्हाट्सएप में वॉलपेपर आप चेंज कर सकते हैं, जो कि पहले ऐसा था एक वॉलपेपर अगर आपने यहाँ पे लगा दिया है तो वो सारे के सारे कॉन्टैक्ट नंबर में वही वॉलपेपर सेम हो जाता था। लेकिन यहाँ पे 2020 में एक और नया फीचर ऐड किया गया है जिसकी मदद से आप हर एक फ्रेंड के वॉल को चेंज कर सकते हैं। जी हाँ, यानी कि एक फ्रेंड के वॉलपेपर को आप दूसरा लगाइए और दूसरे के आप दूसरा लगा सकते हैं, मतलब अलग-अलग अपने वॉलपेपर आप सेट कर सकते हैं हर एक कॉन्टैक्ट के लिए। और अब यहाँ पे जो नॉर्मल व्हाट्सएप के जो थीम्स थे उसे चेंज करके यहाँ पे बहुत ही अच्छी अच्छी थीम लेकर के आया है ये व्हाट्सएप। यहाँ पे आपको लाइट थीम भी मिल जाएगा और डार्क थीम भी मिल जाएगा। तो अब अपने व्हाट्सएप के वॉलपेपर को अपने कॉन्टैक्ट के हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। तो है ना ये अमेजिंग बात। तो चलिए दोस्तों, तीसरे ऑप्शन के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे है ये सर्च ऑप्शन। तो यहाँ पे जो सर्च ऑप्शन है उसे काफी ज्यादा एडवांस कर दिया गया है। यहाँ पे आपने जितनी भी चीजें किसी को भी भेजी हो, चाहे फिर वो वीडियो हो, ऑडियो हो, डॉक्यूमेंट हो या फिर कोई भी फोटो हो, उसको सर्च करना काफी ज्यादा आसान हो जाता है। एंड यहाँ से आपको पता भी चल जाएगा कि आपने कब किसे क्या भेजा था और यहाँ से आप उसे रिकवर भी कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, वो आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पे है डिसअपेयरिंग मैसेज। तो यहाँ पे डिसअपेयरिंग मैसेज का मतलब होता है कि वो मैसेज जो कि ऑटोमेटिकली गायब हो जाए। तो यहाँ पे ऑप्शन ये है कि यहाँ पे अगर आपने डिसअपेयरिंग मैसेज को एनेबल कर दिया है किसी भी कॉन्टैक्ट के ऊपर, तो अगर आप उस बंदे को कोई भी मैसेज करते हैं तो वो सात दिन के अंदर अंदर खुद ब खुद गायब हो जाएगा। जी हाँ, शायद ये ऑप्शन आपको पता नहीं होगा, तो मैं आपको बता रही हूँ, आप जाकर के चेक कीजिए व्हाट्सएप में कि ये ऑप्शन आपके व्हाट्सएप में जरूर मिल जाएगा, जिसका नाम है डिसअपेयरिंग मैसेज। इसमें सात दिनों के अंदर अंदर आपने जो कुछ भी भेजा होगा वो यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। डिसअपेयरिंग मैसेज को बस आपको एनेबल करना है। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आया कि इसका क्या फायदा हो। सकता है बंदा स्क्रीनशॉट लेकर के रख ले। बेस्ट तो तब होता है जब ये कुछ मिनट या कुछ सेकंड के लिए अपेयर होता, फिर उसके बाद डिसअपेयर हो जाता। बट कोई नहीं, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप डिसअपेयरिंग मैसेज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो यहाँ पे आपको मिलता है म्यूट नोटिफिकेशन। तो म्यूट नोटिफिकेशन फ्रेंड्स आपको पहले भी मिलता था, लेकिन अब यहाँ पे एडवांस कर दिया गया है। यहाँ पे म्यूट नोटिफिकेशन में अब आपको ऑलवेज का ऑप्शन मिलता है। मतलब अगर कोई ग्रुप आपको बहुत सारे मैसेजेस कर रहा है और आप बिल्कुल बोर हो चुके हैं उन मैसेजेस से, आप चाहते हैं कि इस Whatsapp group का मुझे नोटिफिकेशन ना मिले, तो आप उसे म्यूट कर सकते हैं। वो था पहले एक सप्ताह के लिए, एक महीने के लिए, आठ घंटे के लिए, लेकिन अब उसे ऑलवेज कर दिया गया है। तो है ना ये अमेजिंग फीचर। तो आइए दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट फीचर की। सो फ्रेंड्स ये जो फीचर है आपका ग्रुप मैसेज का, तो यहाँ पे क्या होता है कि व्हाट्सएप हम लोग इतने सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे हमारा स्टोरेज जो है वो फुल हो जाता है। तो अब हमें चाहिए कि स्टोरेज को डिलीट करना, मतलब स्टोरेज को थोड़ा सा खाली करना। तो हम कैसे करेंगे, क्योंकि अगर हमने पूरे व्हाट्सएप को क्लीन कर दिया तो उसमें जितने भी इंफॉर्मेटिव चीजें होंगी वो सारी की सारी मिट जाएंगी। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है जिससे आप एक एक करके हर एक चीज जो आपकी जरूरत की नहीं है उसे पर्टिकुलरली डिलीट कर सकते हैं ग्रुप के अंदर ही। तो ये काफी ज्यादा अच्छा फीचर मुझे लगा है। तो आप भी जाकर के ये चेकआउट कर सकते हैं कि किस तरह से आप व्हाट्सएप के अंदर ही अपने इंपॉर्टेंट चीजों को साइड रख सकते हैं एंड जो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है उसे डायरेक्टली डिलीट कर सकते हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा फीचर मुझे लगा था। ये दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की, तो ये है कुछ स्टिकर्स के बारे में। तो आपको पता ही होगा कि व्हाट्सएप में आपको बहुत सारे स्टिकर्स मिल जाते हैं। तो क्या कभी आपने वहां पे गौर किया है कि जो भी इमोजीज बने होते हैं, जब आप इमोजीज के सेक्शंस में जाते हैं तो नीचे अगर आप स्क्रॉल करेंगे जहां पे आपको ह्यूमन बींग्स के स्टिकर्स मिलते हैं, वहां पे एक छोटा सा एरो दिखाई देता है। क्या आपने उस एरो पे क्लिक करके कभी देखा है कि वहां पे क्या होता है? तो मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे आपको अगर आप उस एरो पे लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे, वहां पे आपको अलग अलग कलर के इमोजीज मिल जाएंगे। मतलब सेम एक्शन के अलग अलग इमोजीज आपको वहां पे देखने के लिए मिलते हैं। साथ साथ अगर बात करें स्टिकर्स की, तो अब व्हाट्सएप में एनिमेटेड स्टिकर्स भी ऐड हो चुके हैं, तो उसे भी आप आराम से इंस्टॉल कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं अपने कॉन्टैक्ट्स में, अपने Whatsapp group में कूल दिखने के लिए। तो है ना ये अमेजिंग? सो फ्रेंड्स, ये सारे फीचर्स जो है मुझे मेरे व्हाट्सएप में मिले हुए हैं, तो मैंने सोचा कि आपको भी बता दूं। इसमें से बहुत सारे फीचर्स ऐसे होंगे जिसको आपने इस्तेमाल किया होगा और कुछ फीचर ऐसे होंगे जिसको आपने इस्तेमाल नहीं किया है। तो आप चेक कर लीजिए अपने व्हाट्सएप में कि आपको मैंने जितने भी फीचर्स बताए उनमें से आपको कौन-कौन से फीचर्स मिले हुए हैं और कौन-कौन से नहीं मिले हुए हैं। अगर वो नहीं मिले हैं तो मैं आपको बताऊंगी कि वो आपको कैसे मिल सकते हैं, तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा कमेंट। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है जो कि न्यू ईयर का सबसे फर्स्ट वीडियो है। तो फ्रेंड्स, अब इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करने वाले हैं। तो एंड करने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगी है, जो भी मैंने व्हाट्सएप के बारे में जानकारी दी है, अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिएगा, जिनको नहीं पता है उनके लिए शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए, ऑल पे सेलेक्ट कीजिए ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरी सोशल मीडिया के लिंक्स है, अगर आपको मन करता है तो जाकर के फॉलो भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो बाय बाय।